दोस्तों, बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपनी डांसिंग और आक्टिंग के लिए जाने जाने वाले अभिनेता गोविंदा को भला कौन नहीं जानता होगा? एक दौर ऐसा था जब इन्होंने एक से बढ़ कर एक फिल्में बॉलिवुड को दी नभे के दशक में इनकी जोडी करिश्मा कपूर के साथ काफी लोक प्रिय थी इन दोनों की जोडी ने एक से बढ़ कर एक फिल्में दी है गोविंदा बॉलिवुड इंडस्ट्री के जाने माने अभिनेता हैं जो ना सिर्फ अपने अभिने के लिए बलकि अपनी डांसिंग और लुक्स के लिए भी जाने जाते हैं लेकिन दोस्तों आप सब गोविंदा के बारे में तो सब जानते हैं पर क्या आप इनकी बेटी के बारे में जानते हैं? कि वो कौन हैं? क्या करती हैं? और कैसी दिखती हैं? अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं, तो हमारे साथ इस विडियो के एंड तक बने रहें. साथ ही बॉलिवुड इंडस्ट्री के इस दमदार अभिनेता क के लिए हमारी विडियो को लाइक करना न भूलें. बॉलिवुड आक्टर गोविंदा का जन्म 21 दिसंबर 1963 को हुआ था. इन्होंने अपनी शिरुवाती करियर की पढ़ाई मुंबई से की है. इनके पिता भूत पूर्व अभिनेता, अरुन कुमार और मा एक जानिमानी गा आजनेता भी रह चुके हैं, जो हिंदी फिल्मों में अपने बहतरीन कलाकारी के लिए जाने जाते हैं. गोविंदा अपनी अनोखी डांसिंग के लिए भी प्रसिद्ध हैं. इन्होंने 1986 की फिल्म अंजाम से बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपना डेब्यू किया था. औ आपको बता दें कि ये अब तक तक तकरीबन 165 हिंदी फिल्मों में काम कर चुके हैं. इन्होंने अपनी दमदार कॉमेडी और अभिने के दम पर बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाई. और ये ना सिर्फ अपने अभिने के लिए बल्कि अपने के लिए भी जाने जाते हैं. लेकिन अगर बात करें इस दमदार डांसर की बेटी की तो इनकी बेटी का नाम टीना अहुजा है. ये रागिनी खन्ना और कृष्णा अभिशेक की बहन है. इनका जन्म 10 जुलाई 1989 को हुआ था. साथ ही ये अभिने 30 सेकंड हांड हस्बंट से बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में अपना डेब्यू कर चुकी है. इस फिल्म से इन्हें कुछ खास सफलता नहीं मिली. जिसके बाद इन्होंने जिंदगी का रहस्य नामक फिल्म में काम किया. इस फिल्म में ये पूनम का किरदार निभाते हुए नजराई थी. पर इस फिल् तो आपको गोविंदा की बेटी कैसी लगी? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं. साथ ही बॉलिवर्ड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें.